हेलो एवरीवन, चलिए इस video में मैं आपको बताऊंगा कि लाखों जॉब्स अवेलेबल हैं अकेले इंडिया में एक ऐसी वर्कफोर्स के लिए जो कंपनीज की ग्रोथ, सर्वाइवल और प्रॉफिट्स में कंट्रीब्यूट करते हैं, और वो है दोस्तों Skilled Workforce। याद रखिए, यानी हमारा टॉपिक है जॉब्स फॉर Skilled Workforce। हम पूरे विश्व की बात नहीं कर रहे हैं। अगर आप न्यूज़पेपर्स भी देखेंगे या गूगल सर्च करेंगे, अगले तीन से पांच सालों में अकेले इंडिया में digitalisation, artificial intelligence, blockchain development, automation, companies इनकी तरफ तेजी से बढ़ रही हैं। याद रखिए, जो मैंने एरियाज बताए हैं इनके अलावा और भी हैं, और उन बढ़ती तेजी से बढ़ती हुई कंपनियों की जो वर्क स्टाइल है, कार्य क्षमता है, वर्क कैपेसिटी है, उसको पूरा करने के लिए ये मान के चलिए लगभग तीन करोड़ स्किल्ड वर्कर्स की जरूरत पड़ने वाली है जल्दी ही। और एक रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि जो बहुत सारी एजेंसीज हैं जैसे नेस्कॉम है, डिलाइट है, ये कंपनी जो सर्वे करती हैं और अपनी रिपोर्ट, और वर्ल्ड फॉर्म भी है जो अपनी रिपोर्ट you know release करती हैं, उसमें उन्होंने साफ-साफ कहा है, आप न्यूज़पेपर में भी देख सकते हैं कि अकेले भारत में लाखों जॉब स्किल्ड वर्कर्स के लिए अवेलेबल हैं। और जो एग्जिस्टिंग Skilled Workforce है, स्किल्ड एम्प्लॉइज हैं, उनको भी आने वाले तीन से पांच सालों में अपनी स्किल्स को अपग्रेड करना पड़ेगा, अपस्किल करना पड़ेगा। यानी मौजूदा स्किल्स से भी काम करने चलने वाला नहीं है। ऐसा क्यों है? ऐसा है दोस्तों डायनामिक एनवायरनमेंट की वजह से। जो ट्रेड, बिजनेस एंड इंडस्ट्रीज हैं, ये रैपिडली इनमें चेंजेस आ रहे हैं, टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आ रहे हैं। आप देखिए इंडिया में डिजिटलाइजेशन तेजी से बढ़ रहा है, ऑटोमेशन की तरफ इंडस्ट्रीज तेजी से बढ़ रहे हैं, artificial intelligence, cloud computing, automation, इनको बहुत ज्यादा बढ़ावा मिल रहा है। और कंपनीज को आने वाले समय में जरूरत है स्किल्ड वर्कर्स की, और ऐसे वर्कर्स की जिनका एप्टीट्यूड बढ़िया हो। एप्टीट्यूड का मतलब है एग्जिस्टिंग स्किल्स तो इंप्रूव करना ही चाहते हैं, लेकिन नई-नई स्किल्स सीखने की क्षमता भी हो। यानी सिर्फ स्किल से काम नहीं चलेगा दोस्तों, वर्कर्स को क्या करना होगा, एम्प्लॉइज को अपने आप को अपस्किल करना होगा। अपस्किल्स, अपस्किल का मतलब होता है एडवांस्ड स्किल्स लर्न करना, अपनी एग्जिस्टिंग स्किल्स को अपडेट करना। और कई बार अपस्किल से काम नहीं चलेगा, जो एग्जिस्टिंग वर्कर्स हैं उनकी एक वर्ड और आ गया है देखिए, वो है रिस्किल।
कई कई बार इस तरह से टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आती हैं कि जो आउटडेटेड स्किल्स हो गई हैं उनको छोड़ना पड़ेगा। लेकिन एम्प्लॉयज को आप एक साथ ये भी नहीं कह सकते कि भाई ये स्किल आपके पास नहीं है और आप जॉब छोड़ दीजिए। नो, हमें क्या करना होगा, वर्कर्स को, बिजनेसेस को ट्रेन करना होगा, रीस्किल करना होगा। रीस्किल का मतलब है replacing the old and outdated skills with new skills. इसके लिए जो बिजनेस, ट्रेड एंड इंडस्ट्रीज हैं वो वर्कर्स को स्पेशल ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करेंगी। लेकिन समझने वाली बात जो इस लेक्चर से है, इस वीडियो से है दोस्तों, कान खड़े होना होने वाली बात है एक तरह से कि कितनी जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं। अगर किसी पर्टिकुलर एरिया में आपकी स्किल है, और आज की डेट में भी बहुत सारे बिजनेसेस Skilled Workforce की कमी से जूझ रहे हैं। यानी मैं सभी यंगस्टर्स को बोलूंगा जो भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी या दूसरी स्किल्स भी रखते हैं या उसकी तरफ आगे बढ़ते हैं, अपनी स्किल्स को अपडेट कीजिए, डेप्थ में काम करना सीखिए। मान लीजिए चाहे वो Accounts वाला पर्सन क्यों ना हो, चाहे वो मैनेजर वाला पर्सन क्या हो, मैनेजमेंट जॉब कोई इतनी आसान थोड़ी है दोस्तों। जो हमारा डायनेमिक एनवायरनमेंट डेली चेंज हो रहा है, हमने वर्कफोर्स से काम लेना है, उसके लिए भी नई स्किल, न्यू टैक्ट, विजनरी होना बहुत जरूरी है और इन स्किल्स को डेवलप करना और सीखना जरूरी है। इसी तरह साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एरिया है, ब्लॉकचेन डेवलपमेंट है, वेबसाइट डेवलपमेंट है, वेब डिजाइनिंग है, ऑटोमेशन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, क्लाउड कंप्यूटिंग है। यानी एक साथ कितने एरियाज हैं उन पर आप फोकस करें, अपनी कैपेबिलिटी को देखें, देखिए किस एरिया में आप कैसे आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन अच्छी तरह से, वो कहते हैं ना, जम कर तब आगे बढ़िएगा जब आप पूरी तरह से स्किल्ड हो जाएं। And once you are skilled, इस बात को लिख लीजिए, आप कभी अनएम्प्लॉयड नहीं होंगे। बिजनेसेस वेट कर रही हैं भाई कि हमें स्किल्ड पर्सन्स मिल जाएं। बिजनेस और ट्रेड एंड इंडस्ट्रीज को स्किल्ड वर्कर ही नहीं मिल पा रहे हैं। इन स्पेसिफिक एरियाज में आप ध्यान दें, अपनी स्किल को इंप्रूव करें, अपडेट करें और हमेशा तैयार रहें अपस्किल होने के लिए और साथ-साथ रीस्किल के लिए भी तैयार करें, क्योंकि आने वाले समय में जिस तरह से साइंस एंड टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, ऑटोमेशन की तरफ इंडस्ट्रीज आगे बढ़ रही हैं, जो भी आप स्किल लर्न करेंगे, मान लीजिए एक दो साल में वो स्किल आउटडेटेड हो जाएगी, तो आपको क्या करना होगा, अपने आप को रीस्किल करना होगा और साथ-साथ उस स्किल को अपडेट करते रहिए, क्योंकि आप किसी भी ट्रेड, बिजनेस और इंडस्ट्री के लिए तभी वैल्यूएबल हैं तभी आपकी वर्थ है जब आप उसको प्रॉफिट्स में कंट्रीब्यूट करते हैं, जब आप उसकी ग्रोथ में कंट्रीब्यूट करते हैं, जब आप उसकी डाइवर्सिफाइड एक्टिविटीज में कंट्रीब्यूट करते हैं। तो दोस्तों, हमेशा स्किल्ड रहिए, अपनी स्किल्स पे ध्यान दीजिए, इनको इंप्रूव कीजिए, जॉब्स की कोई कमी नहीं है। उम्मीद है ये छोटा सा जो knowledgeable video है आपको अच्छा लगा होगा। फटाफट Like बटन दबाइएगा, अपने फ्रेंड्स और अपने क्लासमेट्स के साथ Share कीजिएगा और चैनल अभी तक Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe करना ना भूलें।